अगर उसके जाती से बाहर निकाल दिया जाए बहश्कृत कर दिया जाए तो वो जो सूट फाइल करेगा वो सिवल सूट फाइल कर सकता है या नहीं और यदि उसने फाइल किया हुमा लीजे तो क्या वो सिवल नेचर का सूट होगा या नहीं इस बात में हमें चर्चा करनी है सबसे पहली बात यह है कि अगर कोई भी सूट में जाती से सम्मंदित कोई भी बात है तो वो सूट जो है सिवल नेचर का सूट नहीं होगा अगर किसी व्यक्ति को उसकी जाती से बाहर निकाल दिया जाता है और जाती के लोग यह कहते हैं कि आप मैरिश कास्ट की पार्टी इन सब में आप सम्मले तब नहीं हो सकते हैं आपको बहिश्क्रित कर दिया गया और साथ ही यह भी है कि उनका लीगली कोई राइट वालेट नहीं हो रहा इसमें तो फिर इस तरह का भी जो सूट होगा वो सिवल सूट नहीं हो सकता अगर दूसरी तरह से इस बात को क्लियरली समझें आप तो उस व्यक्ति ने अपने शोशल राइट को तो खोया है लेकिन अपने किसी भी तरह के लीगल राइट को नहीं खोया है तो जाती में जो उसका मान सम्मान है वही उसका खतम हुआ है तरफोर सच डिप्राइब्ड परसन कैनाट फाइल एनी सिवल सूट इस लिए इस तरह से जो बहिश्कृत वेक्ती है वो उस सिवल सूट फाइल नहीं कर सकता है वो अपनी के वल जाती का जो उनका ट्रिब्यूनल है जो कास्ट ट्रिब्यूनल होते हैं उसमें जाकर के आप जरूर नहाय की मांग कर सकते हैं अगर वो वेक्ती एक्स क्म्यूनिकेट है अपने कास्ट के द्वारा तो फिर उसका उस वेक्ती का जो स्टेटर से क्यरेक्टर है रेपिटेशन है यह सब एफेक्ट होता है इसलिए इसलिए इसकी लीगल राइट को इन्फरिंज किया जारा ऐसा समझेंगे देफोर ही केन नाओ फाइल एसलिए सूट तो सेट असाइड दर रॉंग फुल एक्सपलजन फ्रॉम कास्ट एंड सच अस्च चूट कैन बी ट्राइट बाया सिवल कोड तो ऐसा जो एक्स कम्यूनिकेशन है जो रॉंग फुल एक्सपलजन है गलत तरीके से आप ने किसी प सूट माना जाएगा बहुत फाइन लाइन है महीन रेखाई यह है कि अगर शोशली केवल आप आपका प्रिविलेज मान सम्मान लॉस हो रहा है तो वह सिवल नेचर का सूट नहीं हो सकता वह आप फाइल नहीं कर सकते लेकिन अगर आपका स्टेटेस कारेक्टर करेंगे वह सिवल नेचर का होगा और यह आप सिवल कोर्ट में फाइल कर सकते हैं तो गाइस दिस वाज वरी बेसिक डिफरेंस बिट्वीन वें तो कंसिडर अ सूट अंडर थे एक्सपरजिशन और एक्सपरजिशन फ्रम कास्ट अस इस इवल वन और वन इत इस नॉट झाल